Friends, welcome back to my channel Malancha vlog. मेरा और एक नया ब्लॉग में आप सबका स्वागत करती हूँ। आप सब कैसे हो? आशा करती हूँ सबको ही अच्छे होंगे। तो आज का ब्लॉग मैं यहाँ से ही शुरू कर रही हूँ और अभी सुबह के बज रहा है साढ़े छः। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए आज बच्चे महालया देख रहे हैं। आज महालया है ना, तो यहाँ पे बच्चे सब महालया देख रहे हैं और मैं चाय पराठा लेकर आ गई हूँ। तो सबको ही मिलकर चाय पराठा खाएंगे। तो मिलते हो थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद आप लोगों से बात करती हूँ। ये देखिए आज मैं fridge cleaning कर रही हूँ। fridge cleaning करने से पहले मैं बंद करके रखती हूँ थोड़ी देर के लिए। उसके बाद देखिए सारा सामान मैं निकाल ली हूँ, देख सकते हो सारा सामान निकाल के बाहर रख दी हूँ। और अभी मैं सारा ये सब निकाल के साफ कर लूँगी, उसके बाद पूरा फ्रिज का cleaning कर दूंगी। ये देखिए यहाँ पे सारा सामान निकाल के रखी हूँ। ज़्यादातर सामान मैं इस्तेमाल करने के बाद मैं fridge cleaning करती हूँ। जो भी थोड़ा बहुत सामान रहता है ये तो रहता ही है, मैं ये सब फ्रिज में ही रखती हूँ, नेल पॉलिश वगैरह। तो ये सब निकाल ली हूँ। तो अभी मैं fridge cleaning कर लेती हूँ।
ये देखिए
फ्रिज का जो पीछे वाला पोर्शन है ये भी एकदम अच्छे से साफ कर दी हूँ। अभी इसको मैं रख दूंगी क्योंकि फ्रिज का cleaning जो है अंदर एक बाहर सब हो गया है। यहाँ पे देखिए फ्रिज का जितना सारा पार्ट्स है सब यहाँ पे धो के सुखाने डाल दी हूँ, बाकी सब मैं बाहर डाली हूँ, देख सकते हो। और इस तरफ देखिए फ्रिज एकदम अच्छे से क्लीन हो गया है। मेघा के पापा देखकर बोल रहे थे कि नया फ्रिज लाए हैं क्या, <laughs> एकदम इतना अच्छे से क्लीन हो गया, इतना पुराना फ्रिज नहीं लगेगा। तो ये अभी सूखने देते हैं,
तब तक मैं किचन का साफ सफाई भी कर लेती हूँ। यहाँ पे जिसमें मैं सब सामान रखती हूँ ना ग्रोसरी का, वो सब मैं डिब्बा जो है निकाल ले रही हूँ। इस बार ज़्यादा कुछ धोना नहीं पड़ेगा क्योंकि मैं ना जब भी कुछ चीज़ ख़त्म हो जाता है मैं तो वो डब्बा धो देती हूँ। इसके वजह से एकदम आज इस बार एकदम साफ सुथरा है बहुत अच्छी तरीके से। तो ये इस बार मैं पूरा नहीं धोऊंगी। और यहाँ पे देखिए सारा सामान मैं यहाँ से हटा दी हूँ और जो धोने वाले धोने वाला है मैं वो भी धो लूँगी। और यहाँ पे देखिए पहले मैं यहाँ पे झाला मकड़ा जो भी है सब साफ कर ले रही हूँ। उसके बाद जो मैं फ्रिज का साफ करने के लिए रेमेडी बनाती हूँ ना, वो खाने का सोडा मतलब मीठा सोडा और विनेगर और विम बार और थोड़ा सा पानी डाल के जो बनाती हूँ ना, उससे ही मैं ये पूरा टाइल साफ करती हूँ। तो उसमें मैं उसको बना के मैं चारों तरफ लगा दी हूँ भीगा कपड़ा से। तो अभी तो उसको भीगने देते हैं क्योंकि अच्छे से भीग जाएगा तो अच्छे से क्लीन हो जाएगा। और उससे पहले मैं जो जो बर्तन वगैरह धोना है, इससे पहले भी मैं कुछ धोकर सुखाने डाल के आई हूँ और कुछ अभी देखिए यहाँ पे धूप में दे दी हूँ। और आज धूप इतना बहुत बढ़िया खिला है। कल का थोड़ा बहुत कपड़ा था वो सुखाने डाल दी हूँ। और ये गेहूं जो है शायद बाड़ी मालकिन दिए होंगे, पता नहीं कौन सुखाने डाल के गए हैं। और उसके बाद देखिए मैं जो भिगा दी थी ना वही मैं अभी साफ कर ले रही हूँ। ये बहुत अच्छी तरीके से साफ हो जाता है। और इससे मैं फ्रिज भी साफ कर की हूँ, आप लोग देखे होंगे कितना अच्छी तरीके से इसमें साफ हो जाता है। और इसका वीडियो फुल वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर की हूँ, तो उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगी, आप लोग जाकर देख सकते हो। देखिए पूरा kitchen cleaning हो गया है।
ये देखिए पूरा फ्रिज जो है सेट कर दी हूँ, सारा सामान अंदर रख दी हूँ, एकदम क्लीन लग रहा है ना। तो अभी खाना भी बन गया है, बच्चों को खाना दे देती हूँ।
किचन का सामान पूरा सेट कर दी हूँ, देख सकते हो। और दोपहर का सबका खाना खाना हो गया है। किचन का सब कुछ सेट कर दी हूँ। और दोपहर को मैं आज दाल चावल सिंपल सा बनाई थी और चोखा भी बनाई थी। तो सबका खाना खाना हो जाने के बाद अभी सब कोई रेस्ट कर रहे हैं। और अभी मैं मार्केट जा रही हूँ, कुछ काम है तो करके आती हूँ। चलिए वीडियो में बने रहिए।
हम लोग मार्केट ही जा रहे थे, लेकिन रास्ते में ये फील्ड पड़ता है। यहाँ पे देखिए किस चीज़ की तैयारी हो रहा है, एकदम जमकर तैयारी हो रहा है। आप लोग देख सकते हो कितना बड़ा पंडल लगा है, इतना सुंदर है, देख सकते हो। और दिखाती हूँ किस चीज़ का, पास से दिखाती हूँ किस चीज़ का। यहाँ पे देखिए श्री राम कथा होने वाला है, ये नवरात्रि का तैयारी हो रहा है। और ये यहाँ पे पहली बार हो रहा है, देख सकते हो कितना बड़ा पंडल है। ये फ्रंट साइड है, आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए कितना सुंदर तरीके से तैयारी हो रहा है ना, बहुत ही बढ़िया। तो आएंगे तो आप लोगों को दिखाऊंगी कैसा क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। तो पहली बार हो रहा है तो आप लोगों के साथ जरूर शेयर करूंगी। तो, तो अभी मार्केट में जाकर मार्केट का काम झटपट कर लेती हूँ, उसके बाद आकर दिया बाती भी करना है, तो फटाफट चले जाती हूँ।
अभी देखिए टाइम कितना हो रहा है, सात बजने में पंद्रह मिनट बाकी है। मैं मार्केट से आ गई हूँ और जो काम था वो तो हो गया है। और साथ साथ मैं यहाँ पे कुछ सामान लेकर आई हूँ, देख सकते हो।
ये सब लेकर आई हूँ, सब ख़त्म हो गया था तो ये सब लेकर आई हूँ कुछ सामान। उसके बाद टूथब्रश ये सब लेकर आई हूँ। और यहाँ पे दिया बाती हो गया है और सब्जी मैं धोकर सुखाने डाली थी, वो भी सूख गया है। अभी मैं आलू को उसके जगह में रख दूंगी और सब्जी जो है वो मैं फ्रिज में रख दूंगी। तो मिलते हैं थोड़ी देर बाद।
आज मैं फूलगोभी आलू का सब्जी बना रही हूँ। तो यहाँ पे आलू देखिए बॉईल करके हल्का सा फ्राई कर ले रही हूँ। और यहाँ पे फूलगोभी जो है फ्राई करके रखी हूँ। और यहाँ पे देखिए अदरक, जीरा, धनिया और एक मिर्चा डाली हूँ, इसका पेस्ट बना ली हूँ। और यहाँ पे आटा निकाल के रखी हूँ, आटा भी सान लूँगी। फ्रेश होकर मैं ये सब काम कर रही थी, तो सब्जियाँ भी बिठा देती हूँ, आटा भी सान लेती हूँ। तो मिलती हूँ थोड़ी देर बाद।
यहाँ पे देखिए फूलगोभी आलू की सब्जी बन के रेडी हो गया है। और मैं यहाँ पे रोटी भी सबके लिए निकाल ले रही हूँ, निकाल ली हूँ, तो सबको अभी सब्जी दे दूँगी। तो यही है आज का डिनर हम लोगों का। और ये निरामिष सब्जी है, निरामिष मतलब प्याज लहसुन नहीं है इसमें।
तो आज का वीडियो मैं यहाँ पे ही समाप्त करती हूँ। आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सब स्वस्थ रहिए, अच्छे रहिए। Bye bye, thanks for watching.